Welcome student, subscribe कीजिए medical guide YouTube channel और पाइए medical रिलेटेड latest update. इस video में हम बात करेंगे राजस्थान paramedical. काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर राजस्थान paramedical के एप्लीकेशन फॉर्म कब निकलने वाले हैं, हमें राजस्थान से paramedical करना है। तो स्टूडेंट इस video में कंप्लीट जानकारी आपको मिलने वाली है पूरी डिटेल वाइज कि राजस्थान में paramedical के एप्लीकेशन फॉर्म कब आएंगे और पूरी डिटेल paramedical के संबंधित पूरी डिटेल आपको मिलने वाली है, कैसे एडमिशन होता है, कैसे क्या होता है, कितनी कॉलेज है और किस प्रकार से आपकी एडमिशन प्रोसेस होती है। तो जो स्टूडेंट नए अभी से चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस रखिए, क्योंकि जैसे paramedical से रिलेटेड कोई भी अपडेट आएगी स्टूडेंट सबसे पहले आपको इसी चैनल पर मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आपको यह बता देता हूं कि राजस्थान में paramedical के एप्लीकेशन फॉर्म जल्द ही आने वाले हैं। जी हां बिल्कुल स्टूडेंट, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है कि आपके मार्च के एंड तक आपके paramedical के एप्लीकेशन फॉर्म है वो आ सकते हैं स्टूडेंट। सो जो स्टूडेंट राजस्थान में paramedical में डिप्लोमा करना चाहते हैं, यानी कि डिप्लोमा के क्षेत्र में बहुत सारे कोर्सेज हैं राजस्थान में जो Rpmc यानी कि राजस्थान paramedical काउंसिलिंग करवाता, मैं अभी आपको दिखाऊंगा लगभग दस कोर्सेज है। यदि आपने से इनमें इनका स्कोप दिन प्रतिदिन राजस्थान ही नहीं बल्कि पूरा इंडिया में इसका स्कोप है जो आपको पता है medical सेक्टर में बढ़ता जा रहा है। तो स्टूडेंट यदि केवल ये दो साल का डिप्लोमा है तो आप इसे आपके लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अब इसके एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें तो एप्लीकेशन फॉर्म मार्च के एंड तक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है क्योंकि आपके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज कर दिए जाएंगे Rpmc के, क्योंकि यहाँ पर देखिए GNM का काम भी वो कंप्लीट हो चुका है, यानी कि GNM की काउंसलिंग चल रही है। और वहाँ पर देखिए paramedical के डिग्री कोर्सेज जो कि RUHS करवाती है वो भी लगभग कंप्लीट हो चुका है paramedical का काम उसके अंतर्गत। तो यहाँ पर देखिए और RUHS के सभी एंट्रेंस एग्जाम कंप्लीट होकर उनकी एडमिशन प्रोसेस लगभग कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ तक कि केवल BSC NURSING की जो काउंसलिंग प्रोसेस है वो अभी चल रही है और बाकी सबका कंप्लीट काम हो चुका है। केवल एक कोर्स राजस्थान में अभी अवेलेबल है वो है राजस्थान paramedical यानी कि Rpmc paramedical diploma courses. काफ़ी सारे स्टूडेंट राजस्थान में प्रत्येक वर्ष डिप्लोमा करते हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट मुझे कमेंट भी कर रहे थे कि सर इसके आखिरकार फॉर्म कब निकलेंगे सेशन दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए। सेशन दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए इसके एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में पूरी डिटेल आपको इस video में मिलने वाली है। साथ ही आपको यह भी बताऊंगा कि आप paramedical में किस प्रकार एडमिशन ले सकते हैं, पूरी अपडेट आपको मिलेगी, कितने कॉलेज हैं, फीस कितनी है, क्या है पूरा अपडेट। सो स्टूडेंट्स video को कंप्लीट देखिएगा, आपको paramedical यदि आप करना चाहते हो तो पूरी आपको अपडेट मिल जाएगी। फॉर्म के बारे में जैसा कि मैंने बता दिया कि इसके फॉर्म है वो मार्च एंड तक हंड्रेड परसेंट है, इसके फॉर्म है वो Rpmc के द्वारा रिलीज कर दिए जाएंगे। स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी यानी कि रूमर्स ये बता रहे हैं कि मार्च एंड तक इसके फॉर्म रिलीज कर दिए जाएंगे।
अब यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी बात है कट ऑफ की। कट ऑफ का मैं video बनाऊंगा स्टूडेंट, कट ऑफ की मैं बात करूंगा कि कट ऑफ इसकी कितनी जा सकती है, कि कट ऑफ पर सबसे बड़ा डिपेंड करता है कट ऑफ पर। अब मैं कट ऑफ की बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आपको पता है इसमें कौन जा सकते हैं, ट्वेल्थ बायो, ट्वेल्थ बायो और मैथ वाले स्टूडेंट राजस्थान paramedical में जा सकते हैं। तो ये दो, दो कैटेगरी के स्टूडेंट paramedical में जा सकते हैं। लेकिन इसमें एडमिशन प्रोसेस क्या होती है कि इसमें ट्वेल्थ के परसेंटेज के आधार पर मेरिट लिस्ट बनाई जाती है और मेरिट लिस्ट के आधार पर आपका एडमिशन होता है स्टूडेंट, यानी कि मेरिट वाइज आपका एडमिशन होता है ट्वेल्थ के प्रतिशत के आधार पर। तो कट ऑफ बहुत ही मायने रखती है कि कट ऑफ कितनी जाएगी। और वैसे ही इस बार तो कट ऑफ काफ़ी अलग जाने वाली है, क्योंकि जो प्रमोट हुए थे स्टूडेंट, स्टूडेंट्स जो प्रमोट हुए थे 2021 में, वो उनके लिए भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि काफ़ी अधिक अंक 90 प्लस लगभग सभी स्टूडेंट के जो कोरोना में प्रमोट हुए थे उनके आए थे। तो पहले वाले स्टूडेंट क्या करें, हालांकि जैसा कि मैंने बताया कि GNM में तो जो सेम कंडीशन है वही लगती है, यानी कि जो मतलब जो प्रमोट हुए थे GNM में लगभग उन्हीं का नंबर आया, आया है स्टूडेंट्स। लेकिन इस बार क्या Rpmc भी वही दोहराएगी या कुछ अलग करेगी इन स्टूडेंट्स के लिए, यानी कि जो पहले वाले स्टूडेंट्स है उनके लिए क्या करेगी Rpmc. तो सबसे पहले पूरी डिटेल हम जान लेते हैं, पूरी अपडेट आपको हम दे देते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए ये 10 कोर्सेज है, 12 कोर्सेज जहां आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर, यानी कि इन 12 कोर्सेज में पूरा medical लाइन, पूरे मेडिकल सेक्टर आ जाते हैं। और ये प्रत्येक कोर्स दो-दो वर्ष के हैं जो कि Rpmc राजस्थान में करवाए जाते हैं और इसके फॉर्म है वो मार्च एंड तक भरे जाएंगे। तो यदि आप इच्छुक हो, मैं तो आपसे कहूँगा कि आपको ये फॉर्म ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, क्योंकि आपके लिए बहुत ही अधिक paramedical में इतनी जॉब राजस्थान में प्रत्येक दिन जॉब निकलती है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर, जैसे diploma in blood bank technology, diploma in cath lab technology, dialysis technology, ECG technology, EEG technology, emergency and trauma care technology, endoscopy technology, medical laboratory technology, operation theatre technology, ophthalmic technology, orthopaedic technology और रेडिएशन यानी कि डीआरटी। तो ये कोर्सेज है, यानी कि आपके पूरे हॉस्पिटल या medical लाइन से संबंधित कोर्सेज है। और सभी स्टूडेंट्स को पता है कि मेडिकल सेक्टर में कोरोना के बाद में कितना विकास हो गया है और इनकी डिमांड भी बहुत ही अधिक बढ़ने वाली है। अभी तो कुछ नहीं, आने वाले समय में इनकी सबसे अधिक डिमांड होगी। तो काफ़ी सारा इसमें मतलब काफ़ी सारा इसमें कंपटीशन भी है और बहुत सारे स्टूडेंट इनमें एडमिशन लेंगे। तो सबसे मेन बात है फॉर्म की, तो मैंने आपको बता दी। अब पूरी अपडेट देते हैं यहाँ पर कट ऑफ की या फिर कोरोना वाले के लिए अलग से यहाँ पर किया जाएगा। सबसे पहले सभी स्टूडेंट को, यानी कि जैसा कि मैंने पहले बताया कि बेसिक क्राइटेरिया सबसे पहले मैं फटाफट आपको बता देता हूँ सभी स्टूडेंट्स को। इस, इसे केवल साइंस वाला ही अप्लाई कर सकता है इन फॉर्म को, चाहे वो मैथमेटिक्स के हो या फिर बायो से हो, दोनों इसे अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए ट्वेल्थ पास आपकी होनी चाहिए। और यहाँ पर देखिए ये नोटिफिकेशन हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा आपको। टेलीग्राम चैनल हमारे चैनल के नाम से यह medical guide सर्च कर लेना टेलीग्राम पर। एज लिमिट आपकी सत्रह ईयर्स होनी चाहिए, सत्रह ईयर्स मतलब आपके सत्रह ईयर्स होनी चाहिए कि इकतीस इकतीस दिसंबर 2021 तक, क्यों 2021 माना जाएगा स्टूडेंट, क्योंकि ये पिच क्योंकि कोरोना के कारण एक साल सेशन डिले हो गया था, तो ये फॉर्म पिछले साल के हैं, इस साल के नहीं है। तो पिछले साल के फॉर्म है तो इकतीस दिसंबर 2021 यहाँ पर माना जाएगा। हो सकता है Rpmc इसको बढ़ाकर 22 भी कर सकती है। यहाँ पर यहाँ पर देखिए ये पिछले साल का यहाँ पर 31 दिसंबर 2020 दिखा रखा है, लेकिन इस बार आएंगे तो 31 दिसंबर 2021 तक जिस स्टूडेंट्स की एज 17 ईयर्स हो जाती है वो इसे अप्लाई कर सकता है। काफ़ी सारे की हो भी उम्मीद हो, I hope सभी की हो चुकी है स्टूडेंट इतनी तो, क्योंकि आप ट्वेल्थ पास कर चुके हो। आरक्षण जैसा सेम अदर कोर्स जो मिलता है वैसा ही मिलेगा। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको सभी पाठ्यक्रमों की प्रशिक्षण अवधि दो वर्ष रहेगी, यानी कि बहुत ही कम समय में आप अच्छी जॉब पा सकते हो। और प्रशिक्षण शुल्क की बात करें, सभी राजकीय एवं निजी paramedical सभी पाठ्यक्रमों का वार्षिक प्रशिक्षण शुल्क यहाँ पर पैंतीस हज़ार रुपये पर ईयर। आप फीस नोट कर लेना, काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते रहते हैं सर paramedical की फीस कितनी होती है, तो पैंतीस हज़ार पर ईयर इसकी फीस लगने वाली है paramedical की। बहुत ही कम फीस है स्टूडेंट। यदि आप यानी कि यदि आप पैंतीस हज़ार रुपये अगर पर ईयर लगाते हो तो दोनों साल के मिलाकर यहाँ पर सत्तर थाउजेंड पर ईयर, सत्तर थाउजेंड यानी कि सत्तर हज़ार में ये कोर्स ये जो है वो आप कंप्लीट कर सकते हो। और इससे डबल राशि में आप अपनी जॉब, मतलब इससे डबल आप जॉब जॉब करके कमा सकते हो, क्योंकि इसका दिन प्रतिदिन स्कोप जो है बढ़ ही रहा है स्टूडेंट्स। सो फीस मैं देखता हूँ फीस तो बहुत ही कम है और आने वाले समय में ये बढ़ जाएगी स्टूडेंट फीस, तो आप अभी एडमिशन लोगे तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। यहाँ पर देखिए काउंसलिंग प्रवेश, प्रवेश की बात करें तो प्रवेश की यहाँ पर देखिए सबको पता ही है कि ट्वेल्थ के आधार पर होगा, फिर आपकी काउंसलिंग होगी जैसे first round counselling, second round counselling students. और यहाँ पर सभी स्टूडेंट को मैं बता दूं कि काउंसलिंग के समय यहाँ पर देखिए दस हज़ार रुपये पिछले साल था, यानी कि दस हज़ार रुपये लिए जाते थे, लेकिन इसमें क्या है कि जो दस हज़ार रुपये पिछले साल लिए जा, इस जो आपको ये नोटिस दिखा रहा हूँ ये पिछले साल का वहाँ पर दस हज़ार फीस ली गई थी, लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि ये इस साल है साढ़े पाँच सौ रुपये आपकी जो है चालान की जो है काउंसलिंग की हो सकती है, क्योंकि जो अन्य कोर्सेज है सभी आर यू एच एस ने जो भी जितने भी कोर्सेज कंडक्ट करवाए यानी कि उनकी, उनकी भी पहले दस हज़ार रुपये थी, लेकिन इस बार साढ़े पाँच सौ रुपये कर दी गई है। तो मैं समझता हूँ कि शायद इनकी इसकी दस हज़ार रुपये हटाकर साढ़े पाँच सौ रुपये काउंसलिंग हो जाएगी। वो अपडेट आएगा तब पता चलेगा, ये पुराना इसमें दस हज़ार लिखी हुई है, अभी पता नहीं है आपकी कितनी राशि यहाँ पर काउंसलिंग हेतु लगने वाली है। और यहाँ पर देखिए पूरी अपडेट है, यहाँ पर इस नोटिफिकेशन में दी थी अपवर्ड मूवमेंट। काउंसलिंग आपके दो राउंड में होगी, फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड। सो स्टूडेंट आप रेडी हो जाइए स्टूडेंट, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं एप्लीकेशन फॉर्म भरने के वो आप रेडी रखिए, और यहाँ पर आप एप्लीकेशन फॉर्म आपके शीघ्र ही प्रारंभ होने वाले हैं स्टूडेंट्स। सबसे पहले मैं आपको यह बता देता हूँ मेन चीज़, ये डॉक्यूमेंट्स आपको अभी बनवा लेने हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट क्या है कि काफ़ी काफ़ी सारे स्टूडेंट डॉक्यूमेंट्स नहीं बनवाते, इस कारण उनका एडमिशन रुक जाता है। तो यदि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के बावजूद भी एडमिशन रुक जाएगा। और ये डॉक्यूमेंट जो मैं बता रहा हूँ ये आपको फॉर्म भरोगे तब भी काम आएंगे, कॉलेज में जाओगे तब भी काम आएंगे। फर्स्ट, नवीनतम पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आपके पास कम से कम पाँच या छः फोटो स्टूडेंट्स हो आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट्स को तो आपको पता है फ़ोटो की ज़रूरत पड़ती रहती है पासपोर्ट साइज़ की, तो पाँच या छः फोटो आपके पास एनी टाइम होनी चाहिए। दूसरी है दसवीं की मार्कशीट आपके पास ओरिजिनल होनी चाहिए स्टूडेंट, दसवीं की मार्कशीट ओरिजिनल प्लस इसकी कोई प्रतिलिपि यानी कि फोटोकॉपी। और बारहवीं की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, इसकी भी प्रतिलिपि आपके पास होनी चाहिए। साथ ही बारहवीं की फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से पास होना चाहिए, मैथमेटिक्स भी हो सकता है इसमें। और आगे है प्रवजन प्रमाण पत्र, ये प्रवजन प्रमाण पत्र ट्वेल्थ के साथ आप जो ट्वेल्थ की मार्कशीट होती है उसके साथ होता है प्रवजन प्रमाण पत्र, ये आपके पास होना चाहिए। और यानी कि आपके पास मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और जाति प्रमाण पत्र आपके पास है तो वो होना चाहिए, यानी कि ओबीसी इन वगैरह में जाति प्रमाण पत्र है वो होता है। तो यहाँ पर देखिए ओबीसी में एक वर्ष से पुराना जाति प्रमाण पत्र है वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो स्टूडेंट आपके पास जो भी मूल निवास प्रमाण पत्र है, जाति प्रमाण पत्र है, वो पुराना नहीं होना चाहिए। यदि पुराना है तो अभी से बनवा लो, क्योंकि फिर अपडेट अब जब भी फॉर्म आएंगे तब रेगुलर नहीं बनेगा स्टूडेंट जल्दबाजी में। सो आप जैसा ही आप, और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे, एक है फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट, ये फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट या फिर आप इसे मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट भी बोल सकते हो। ये एक फॉर्म आता है जो आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट, इसका नाम है मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट। ये आपको कहाँ पर मिल जाएगा, स्टेशनरी या ई मित्र की दुकान पर मिल जाएगा। वहाँ पर एक फॉर्म लेना मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट का और उसे फिलअप करना और गवर्नमेंट डॉक्टर के हस्ताक्षर करवा लेना, यही होता है मेडिकल फिटनेस। और ये डॉक्यूमेंट जो मैंने बताए ये आपके पास अभी से बनवा लेना। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं वो मतलब इन डॉक्यूमेंट्स को बाद में बनवाते हैं, फिर बाद में उनके दिक्कत का जो है सामना करना पड़ता है। तो सबसे पहले मैं स्टूडेंट आपको ये डॉक्यूमेंट्स बनाकर रेडी रखने, आपके जो एडमिशन सेशन एडमिशन सेशन 2021-22, काफ़ी सारे स्टूडेंट वेट कर रहे हैं, मुझे पता है एडमिशन सेशन 2021-22 आपके फॉर्म जल्द ही रिलीज होने वाले हैं स्टूडेंट, इसमें बिल्कुल भी देरी नहीं होगी। मैं ये समझता हूँ रूमर्स के अनुसार मार्च एंड तक आपके फॉर्म लगभग आने वाले हैं स्टूडेंट, मार्च एंड तक। तो मैंने जितने भी आपको डॉक्यूमेंट्स बताएं वो आपकी रेडी रखना स्टूडेंट, रेडी रखना। जब भी फॉर्म आएंगे आपको इसी चैनल पर पूरी अपडेट मिल जाएगी। और जैसा कि मैं आपको बता दूँ, मैंने कॉलेज की लिस्ट भी आपको दिखा दी है कि कौन से कॉलेज कहाँ पर है और कितनी गवर्नमेंट कॉलेज है इसकी और कौन से कॉलेज कौन सा कोर्सेज करवाती है, उस पर मैंने स्पेशल video बना दिया है। यदि आपने वो video नहीं देखा तो मेरी playlist paramedical में आप देख सकते हो, वहां पर आपको मिल जाएगा। तो स्टूडेंट यदि कोई नया स्टूडेंट है अभी से चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस रख ले, क्योंकि paramedical से रिलेटेड प्रत्येक खबर आपको यहीं पर मिलती रहेगी। और स्टूडेंट मैं एक अलग से video लेकर आऊँगा जिसमें आपको cut off के बारे में बताऊंगा कि क्या Rpmc कुछ अलग करेगी जो पुराने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, क्योंकि कोरोना में काफ़ी सारे स्टूडेंट पास आउट हुए थे, उनके सभी के नाइन्टी प्लस अंक है, तो जो पुराने वाले स्टूडेंट है उनका क्या होगा। और यहाँ पर देखिए कट ऑफ का मैं स्पेशल video लेकर आऊँगा कि कट ऑफ इसकी कितनी जा सकती है। GNM के आधार पर मैं स्पेशल video इस पर लेकर आऊँगा क्योंकि GNM के लगभग इसकी कट ऑफ जाएगी। सो स्टूडेंट GNM की मेरिट लिस्ट वो सब आने के बाद में यह video बनेगा। तो उम्मीद है यह video आपको अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगा तो लाइक बटन हिट कीजिए और चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस रखिए। इस video में फिलहाल इतना ही, तब तक डॉक्यूमेंट्स रेडी कीजिए, आपके फॉर्म जल्दी ही आने वाले हैं। इस video में इतना ही, फिलहाल मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, वंदे मातरम।